आज के रोज हम लोग Liberty के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। Liberty को हम लोग Freedom भी कहते हैं, हिंदी में उसको स्वतंत्रता भी कहते हैं, कहीं-कहीं इसके लिए मुक्ति शब्द का भी इस्तेमाल होता है, कभी-कभी हम आज़ादी शब्द का भी इस्तेमाल करते हैं। तो हम पाएंगे कि हमारा जो Constitution है, इंडियन Constitution, इसमें जो Liberty है उसका बहुत ही इम्पोर्टेंट मतलब इसको जगह दी गई है। ये Fundamental Rights का हिस्सा है, यानी जो मौलिक अधिकार हैं इसका हिस्सा है, ये उसका ये पार्ट है। और आप सब लोगों को ये बात मालूम होनी चाहिए कि Fundamental Rights जो है हमारे Constitution में, इसको किसी भी सूरत में इसको व्यक्ति से छीना नहीं जा सकता। अगर आप व्यक्ति से जो Fundamental Rights आप उसको छीन लेंगे तो फिर उसके बाद किसी लोकतांत्रिक, किसी डेमोक्रेटिक सोसाइटी की कल्पना नहीं की जा, की जा सकती है। अभी देखिए कि ये Fundamental Rights जो है वो इतनी आसानी से नहीं मिले। इसके लिए भारत में भी आंदोलन हुआ और भारत से बाहर भी इसके लिए आंदोलन हुए और सबके अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट थे। कॉन्टेक्स्ट ये है कि राज्य को समझा गया है लिबरल फिलोसफी में कि जो राज्य जो है वो क्या करता है, कई बार व्यक्तियों के ऊपर उनकी जो स्वतंत्रता है उसके लिए खतरा पैदा हो जा, हो जाता है। क्योंकि जो लिबरल फिलोसफी में आप देखेंगे तो राज्य को माना गया है कि राज्य जो है एक नेसेसरी ईवल है, मतलब वो उसके बगैर काम चल भी नहीं सकता है, लेकिन जब राज्य जो होता है तो बहुत सारे खतरे भी पैदा करते हैं, यानी उसकी जरूरत भी है लेकिन वो खतरा भी है, वो नेसेसरी भी है यानी आवश्यकता भी है और इविल भी है, लेकिन क्योंकि और वो बुरा भी है। इसलिए वो जो बीच का रास्ता जो लिबरल फिलोसफर ने ये निकाला कि ठीक है राज्य रहेंगे लेकिन हम व्यक्तियों के जो अधिकार होंगे उसको हम क्या करेंगे, उसको हम आ, लिख देंगे, उसको हम बिल्कुल वाजे कर देंगे, उसको क्लियर कर देंगे और उसको Fundamental Rights का हिस्सा बना देंगे ताकि राज्य कभी भी उन अधिकारों को छीन ना सके, उसको वापस ना हो सके। और John Locke जो फिलोसोफर है उन्होंने तो यहां तक कह दिया है कि अगर राज्य जो है व्यक्ति की रक्षा नहीं करता है, उसके अधिकारों का हनन करता है, व्यक्ति के जो जीने के अधिकार है उस पर हमला करता है, तो जो व्यक्ति है और सरकार है और जो हुकूमत है उसकी आलोचना कर सकता है और उसको बदल भी सकता है।
एक जो सरकार।
तो आप यहां पे देखिए कि जो राज्य है वो एक नेसेसरी इवल के तौर पे देखा गया और राज्य को हमेशा एक खतरे के तौर पे देखा गया, जो व्यक्ति की बोलने के अधिकार है, व्यक्ति के जो जीने के अधिकार है, व्यक्ति को जो धर्म मानने के अधिकार या ना मानने के अधिकार हैं, व्यक्ति को अपने क्या कहेंगे अपने धर्म को प्रचार करने का अधिकार है, ये सारे जितने भी अधिकार है या जीने का जो अधिकार है, अपनी मर्जी का खाने का, अपनी मर्जी का जिंदगी जीने का, जिससे मन करे शादी ब्याह करने का, जहां रहने का मन हो, जिस तरह के वो पेशे को अपनाना चाहता है, जो भी वो करना चाहता है, उसको उसको आजादी होनी चाहिए, उसको उसको पूरे अधिकार मिलने चाहिए। लेकिन कई बार क्या होता है कि राज्य जो होता है, जो व्यक्ति अपने अधिकारों को एसर्ट करता है, तो कई बार राज्य जो है उसको अपने जो उसका जो अस्तित्व है उसके लिए वो खतरा मानता है और कई बार व्यक्ति के जो स्वतंत्रता है उसके ऊपर हमला करता है। राज्य के पास पुलिस है, राज्य के पास और भी बहुत सारे हथकंडे जिसका वो इस्तेमाल करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो लिबरल उदारवादी फिलोसोफर थे उनके दिमाग में ये बात थी कि देखिए अगर हमने Liberty को बचाया नहीं, अगर व्यक्तियों की स्वतंत्रता को नहीं बचाया, तो फिर ये लिबरलिज्म टिक नहीं पाएगा। और आप देखिए कि जो लिबरल फिलोसफी है इसके कोर में, इसके सेंटर में, इसके मरकज में है, वो है आपको कौन सी फिलोसफी, ये है Liberty की फिलोसफी। व्यक्तियों को पूरे अधिकार मिलने चाहिए, व्यक्तियों को स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, व्यक्तियों के अधिकार पर कोई हमला नहीं होना चाहिए। तो ये जो सारी जो बातें थी इसको लेके जो Fundamental Rights है उसको लिबरल फिलोसफी का हिस्सा बनाया गया, लिबरल Constitution का हिस्सा बनाया गया, डेमोक्रेसी का हिस्सा बनाया गया और Fundamental Rights को यानी मौलिक अधिकार को नकारात्मक तौर, तौर से इसकी व्याख्या की गई है। यानी राज्य जो होगा व्यक्तियों के इन इन मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगा, यानी राज्य कभी भी किसी को बोलने से नहीं रोक सकता है, राज्य कभी भी किसी को अपने धर्म पे चलने से नहीं रोक सकता है, राज्य जो है वो लोगों को आलोचना करने से नहीं रोक सकता है।
रखना है सिर्फ
कि जो व्यक्ति है उसके किए गए कामों से समाज के अंदर में लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम ना हो, समाज के अंदर में जो ऑर्डर है वो ना बिगड़े, दो कम्युनिटीज के बीच में लड़ाई और झगड़े ना हो जाए, धार्मिक हिंसा ना हो जाए और किसी तरह का हिंसा ना पैदा हो।
ना पहले समाज।
तो जब तक हिंसा पैदा नहीं होता है, जब तक लॉ एंड ऑर्डर नहीं बिगड़ता है, जब तक लोगों में अफरा तफरी नहीं मिलती है, तब तक आप कोई भी बात को बोल सकते हैं, अपने का कुछ भी आप कर सकते हैं, उसमें आपको पूरी स्वतंत्रता है और आपके किए हुए काम से किसी दूसरे की स्वतंत्रता पे हनन नहीं होना चाहिए। तो ये जो है Fundamental Rights है, इसको नकारात्मक तौर पे इसकी व्याख्या की गई है और एक तरह का एक प्रोटेक्शन है इंडिविजुअल का, राज्य के जो दमनकारी उसका चरित्र जो कभी-कभी आपको दिखता है उससे अपने आप को बचने के लिए। हमारे Constitution में भी अब बहुत सारे आर्टिकल्स हैं, Article 19 है, 21 है, बोलने के अधिकार हैं, फिर Religious Freedom के अधिकार हैं, Right to Life है, ये सारे चीजें हमारे Constitution में दिया गया है। क्योंकि आजादी के दौरान जो हमारे लीडर्स थे, जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, उनकी स्वतंत्रता के ऊपर अंग्रेजी हुकूमत ने बहुत हमला किया, वो जेल गए, उनके बहुत सारे साथी शहीद हो गए। तो उन्होंने इस बात की गांठ बांध ली कि अगर आजाद मुल्क होगा तो हम वहां पे क्या करेंगे, हम किसी भी सूरत में आजाद मुल्क में लोगों की और व्यक्ति की स्वतंत्रता पर हम हमला होने नहीं देंगे। और इसीलिए हमारे Constitution में बिल्कुल रिटर्न है वो Fundamental Rights, बिल्कुल उसको लिख दिया गया है ताकि राज्य कभी उस, उसको गलत तरीके से इस्तेमाल ना करे। और कोर्ट जो है अगर गलत तरीके से इस्तेमाल करेगा, अगर एग्जीक्यूटिव इस्तेमाल करेगा तो राज्य क्या, वो क्या करेगा, कोर्ट उसमें हस्तक्षेप करेगा। तो इसलिए आप देखिए कि Liberty जो है हमारे Constitution में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखिए कि जो Liberty है वो हमारे बिल्कुल हमारे राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और Liberty जो है कोर फिलोसफी है लिबरलिज्म का, क्योंकि क्योंकि लिबरलिज्म समझता है कि व्यक्ति को आज़ादी मिलनी चाहिए, जो भी उस धर्म को माने, जैसा जिंदगी जिए, जैसा वो पेशा अपनाए, जो करना चाहता है उसको पूरी तरह से आज़ादी होनी चाहिए, उसके ऊपर किसी तरह का हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। राज्य तय ना करे कि वो क्या बोले, क्या कहे, क्या करे, कौन सी भाषा को अपनाए, कौन से धर्म को अपनाए, क्या करे। तो राज्य का काम जो होना चाहिए वो एक टोटलिटेरियन जो सिस्टम है उसका नहीं होना चाहिए। लिबरलिज्म जो है ऑथोरिटेरियनिज्म को, टोटलिटेरियनिज्म को बहुत ही क्रिटिसाइज करता है और उसके लिए Liberty है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम आगे के क्लास में ये भी बात करेंगे Thomas Hobbes, John Locke, Rousseau, John Stuart Mill, इन लोगों ने Liberty को कैसे कैसे देखा है, इनकी राय क्या थी। उसमें से Thomas Hobbes, लॉक और स्टुअर्ट मिल तो इंग्लिश फिलोसोफर थे, इंग्लैंड के थे। रूसो जो थे वो आपको फ्रांस के थे। तो इनके बीच में क्या क्या अलग अलग मत हैं, हम ये भी बात करें कि Liberty के कितने प्रकार होते हैं। एक, एक कम से कम एक निगेटिव Liberty होता है, एक पॉजिटिव Liberty होता है। क्या व्यक्तियों को सिर्फ स्वतंत्रता होनी चाहिए या व्यक्तियों को काम करने के अधिकार भी होने चाहिए, व्यक्तियों को जो है उनको मजदूरी भी बेहतर मिले, व्यक्तियों को जो है उनको बराबरी भी मिले, व्यक्तियों का के खिलाफ जो शोषण हो रहा है वो भी सिस्टम बंद हो, एक गलत आर्थिक ढांचा है वो भी बदले, और सामाजिक जो गैर बराबरी का ढांचा है वो भी बदले। तो जब तक ये चीजें नहीं बदली क्या Liberty आएगी या फिर या फिर व्यक्तियों को सिर्फ अधिकार दे देने से ही Liberty आ जाएगी। तो ये ये सब हम जब बातें करेंगे तो इसमें निगेटिव Liberty और पॉजिटिव Liberty की बात आएगी। इज़ाया बर्लिन इस सेंचुरी के, पिछले सेंचुरी के बहुत बड़े फिलोसोफर थे, उनका एक आर्टिकल है टू कॉन्सेप्ट्स ऑफ Liberty, हम इसके बारे में बात करेंगे। और आखिर में चल के हम Liberty के जो लोग के आलोचक हैं, जो स्वतंत्रता को, जो लिबरल कंसेप्शन ऑफ स्वतंत्रता है उसके जो आलोचक हैं, जो फेमिनिस्ट हैं, जो कह रही हैं कि जो लिबरल फिलोसफी हो फैमिली के अंदर में व्याप्त जो शोषण है उसके बारे में बात नहीं करता है, महिलाओं का जो शोषण हो रहा है उसके बारे में बात नहीं कर रहा है। मार्क्सिस्ट क्रिटिक की भी बात करेंगे, वो कह रहा है कि जब तक समाज के अंदर में गैर बराबरी, आर्थिक गैर बराबरी दूर नहीं हो जाती है, जब तक समाज के अंदर में निजी संपत्ति का निजाम खत्म नहीं हो जाता, जब तक समाज में जिनके पास कुछ भी नहीं है और जिनके पास सब कुछ है उनकी दूरियां नहीं मिट जाती है, तब तक Liberty नहीं मिल पाएगी। कास्ट क्रिटिक भी देखेंगे कि क्या व्यक्तियों को सिर्फ Fundamental Rights दे देने से, बोलने का और धर्म मानने के अधिकार दे देने से, जीने के अधिकार दे देने से, अगर समाज के अंदर में जाति प्रथा है, समाज के अंदर में छुआछूत है, समाज के अंदर में शादी ब्याह खान पान का रिवाज नहीं है, समाज के अंदर में मर्द और औरत बराबर नहीं है, तो क्या समाज के अंदर में Liberty आ सकता है? अंबेडकर साहब की फिलोसफी में भी Liberty, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आने वाले अगले क्लास में हम इन तमाम बातों को ध्यान में रखेंगे और देखेंगे कि कैसे Liberty जो है वो इतना इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। इसको अगर हमने समझ लिया तो Political Science का जो काम है वो बिल्कुल आधा से ज्यादा काम जो है बिल्कुल आसान हो जाएगा। तो आगे की बात अगले क्लास में।